अभी तक हम लोगों ने पढ़ लिया है हर्यक वंश, शिशुनाग वंश, फिर इसके बाद देखा था हम लोगों ने नंद को, और चौथा राजवंश जो था वो था आपका मौर्य। तो इन चार राजवंशों के बारे में बारे में अभी तक हम लोगों ने पढ़ लिया। अब आगे देखते हैं हम लोग बौद्ध धर्म को। तो छठी शताब्दी ईसा पूर्व में जो भी कर्मकांड वैदिक धर्म के थे, उसके विकल्प के रूप में एक नया धर्म को लाया गया, वैदिक धर्म के विकल्प के रूप, विकल्प के रूप में, वो था आपका बौद्ध धर्म, ठीक है। इसकी स्थापना की गई थी महात्मा बुद्ध के द्वारा। इनके बचपन का नाम था सिद्धार्थ। जन्म होता है इनका पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में, नेपाल के कपिलवस्तु के लुम्बिनी ग्राम में। पिता थे इनके शुद्धोधन और ये थे शाक्यगण के मुखिया और इनकी माता का नाम था महामाया। जन्म के कुछ दिन के बाद महामाया की मृत्यु हो जाती है। फिर पालन पोषण इनका किया गया महाप्रजापति गौतमी के द्वारा। इनकी पत्नी का नाम था यशोधरा और इनके पुत्र का नाम था राहुल। इसके बाद इन्होंने 30 वर्ष की अवस्था में गृह का त्याग किया और यह घटना कहलाया महाभिनिष्क्रमण। इनको ज्ञान की प्राप्ति होती है बोध गया में निरंजना नदी के तट पे। पहले गुरु थे इनके अलार कलमा। पहला उपदेश इन्होंने दिया था सारनाथ में और ये कहलाया था धर्मचक्र प्रवर्तन। बुद्ध ने जो अपना सर्वाधिक उपदेश दिया वो दिया था कोसल की राजधानी श्रावस्ती में। संघ में महिलाओं का प्रवेश वर्जित था, लेकिन प्रथम नारी जिसको प्रवेश दिया गया वो था महा, वो थी महाप्रजापति गौतमी। चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में कुशीनगर में इनका देहावसान हो जाता है और ये घटना कहलाता है क्या? महापरिनिर्वाण। इन्होंने दुख के चार आर्य सत्य बताए थे। पहला दुख कि दुख है संसार में, दुख का कारण बताया था, इन दुखों को रोका जा सकता है दुख निरोध में, और इन दुखों को कैसे रोका जा सक, रोका जा सकता है वो बताया था इन्होंने दुख निरोध ग्रामिणी प्रतिपदा में। इन दुखों को रोकने के लिए इन्होंने अष्टांगिक मार्ग बताया था, यानी हमको ध्यान रखना है चार आर्य सत्य और अष्टांगिक मार्ग, अष्टांगिक मार्ग, ठीक है। इसके बाद बौद्ध धर्म के त्रिरत्न हैं, कौन-कौन? तो बुद्ध धर्म और संघ। चार बौद्ध संगीतियां होती है अलग-अलग शासकों के समय में। पहली बौद्ध संगीति होती है चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में राजगृह में। महाकश्यप इसके अध्यक्ष होते हैं, इनकी अध्यक्षता में होती है। राजा उस समय होता है अजातशत्रु, हर्यक वंश का।
इस समय सूत पीटक लिखा जाता है आनंद के द्वारा। इसमें बुद्ध के जो उपदेश हैं उसको संग्रहित किया गया और विनय पीटक लिखा गया उपाली के द्वारा। इसमें बौद्ध संघ के जो नियम थे उनका विवरण दिया गया विनय पीटक में। इसके बाद दूसरी बुद्ध, ये बुद्ध, बौद्ध संगति होती है आपका तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में। कहाँ पे? वैशाली में। सभाकामी इस समय इसके अध्यक्ष होते हैं। राजा होता है काल अशोक। इस समय जो होता है बौद्ध धर्म जो होता है वो दो भागों में बटा। कौन कौन? स्थाविर या फिर थेरावादी। ठीक है? और इनके जो ग्रंथ थे वो किसमें थे? किस भाषा में? तो संस्कृत भाषा में। स्थाविर या थेरावादी के जो ग्रंथ थे वो किस भाषा में? संस्कृत में। और दूसरा जो भाग था बौद्ध धर्म का, वो कहलाया महासंगिक, और ये महाकश्यप के द्वारा स्थापित किया गया। और इनके जो ग्रंथ थे वो थे किस भाषा में? प्राकृत भाषा में। यानी स्थाविर, थेरावादी और महासंघिक, इन दो भागों में बौद्ध धर्म बट गया दूसरी बौद्ध संगीति में। स्थाविर और थेरावादी एक ही है। महासंघिक महाकश्यप के द्वारा स्थापित किया गया। इनका जो ग्रंथ था वो था प्राकृत भाषा में, और स्थाविर थेरावादी का जो ग्रंथ था वो था आपका संस्कृत में। इसके बाद तीसरी जो बौद्ध संगीति होती है वो है 250 ईसा पूर्व में, पाटलिपुत्र में होता है ये। तिस्सा की अध्यक्षता में होता है। अशोक इस समय राजा होता है। इस समय आपका संकलन किया गया अभिधम्म पीटक का, और इसी के समय, ये अशोक के समय ही बौद्ध धर्म का प्रचार शुरू किया जाता है। इसके बाद चौथी बौद्ध संगीति होती है अंठानवे ईस्वी में, कश्मीर में वसुमित्र की अध्यक्षता में। कनिष्क इस समय राजा होता है। इस समय बौद्ध धर्म का फिर से विभाजन होता है दो भागों में, हीनयान और महायान। तो हीनयान, इसमें महा महात्मा बुद्ध जो थे उनको महापुरुष की तरह देखा गया। मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं था इन लोगों का। सभी ग्रंथ इनके पाली भाषा में थे। मोक्ष प्राप्ति का मार्ग इन्होंने अनुशासन और ध्यान को बताया, और इसका प्रसार किया गया दक्षिण के देश जैसे कि श्रीलंका, वर्मा और जावा में। कालांतर में ये फिर से दो भाग में बट जाता है, वैभाषिका और सौत्रांतिका। ठीक है, तो हीनयान, इसमें महात्मा बुद्ध को महापुरुष की तरह देखा गया, भगवान की तरह नहीं। इसके बाद दूसरा शाखा है महायान। इसमें बुद्ध को ईश्वर का दर्जा दिया गया। इसके जो जातक थे उनको मूर्ति पूज, उनमें मूर्ति पूजा का प्रावधान था। बुद्ध की सहायता और उनके आभार से ही मोक्ष की प्राप्ति की जा सकती है, इनका यह मानना था। और इसका जो प्रसार हुआ वो उत्तर में हुआ, जैसे कि चीन, कोरिया और जापान। ये आत्मा और पुनर्जन्म इन दोनों पे विश्वास करते थे। बाद में फिर से ये दो भाग में बट गया, यानी हीनयान का भी दो भाग, वैभाषिका और सौत्रांतिक, और महायान का भी दो भाग, माध्यमिका और शून्यवाद, और दूसरा योगचार और या फिर विज्ञानवाद। इन दो भागों में फिर से बट गया महायान भी।
तो इसके जो प्रवर्तक थे माध्यमिका और शून्यवाद के, इसके प्रवर्तक थे कौन? इसके प्रवर्तक थे नागार्जुन। और योगचार और विज्ञानवाद इसके प्रवर्तक थे मैत्रेयनाथ और उनके शिष्य कौन? असंगा। इसके बाद सातवीं शताब्दी में तीसरी शाखा की स्थापना होती है इसकी। सातवीं शताब्दी यानी पाल पाल वंश के समय। क्या नाम था? वज्रयान उसको कहा गया। और इसमें मोक्ष जो था उसका आधार बताया गया जादू टोना और जादुई शक्तियों का। और ये व्याप्त था आपका वज्रयान की शाखा कहाँ पे? पूर्वी भारत यानी बंगाल और बिहार, इन दो राज्यों में। फिर है इसका वास्तुकला। तो इसमें आता है चैत्य। इसमें जो बौद्ध भिक्षु थे उनके प्रार्थना स्थल को बोला गया चैत्य। विहार उन बौद्ध भिक्षुओं के निवास स्थान को, और स्तूप जहाँ पे बुद्ध के अवशेषों को संरक्षित रखा गया उस जगह को क्या बोला गया? स्तूप। और सांची का स्तूप किसने बनवाया था? तो सांची का स्तूप बनवाया गया था अशोक के द्वारा। इसके बाद बुद्ध से संबंधित जो प्रतीक हैं उनके जन्म को प्रदर्शित करता है कमल या फिर सांड। गृह त्याग को गृह त्याग का जो प्रतीक है वो है घोड़ा। ज्ञान का प्रतीक है इनका पीपल। निर्वाण का पदचिन्ह और मृत्यु का स्तूप। तो इन सब चीज़ों को भी ध्यान रखेंगे हम लोग। इसके बाद जो बौद्ध विश्वविद्यालय खोले गए उनको देख लेते हैं एक बार यहीं पे ही। तो नालंदा विश्वविद्यालय ये बिहार में है आपका और इसकी स्थापना की गई थी कुमार गुप्त के द्वारा। फिर ओदंतपुरी विश्वविद्यालय ये बिहार में ही है और इसकी स्थापना की गई थी गोपाल के द्वारा। विक्रमशिला ये भागलपुर बिहार में है आपका और ये इसकी स्थापना की गई थी पाल वंश के शासक धर्मपाल के द्वारा। सोमापुरी ये उत्तरी बंगाल में है, इसकी भी स्थापना धर्मपाल ने ही किया था। और जगदल विश्वविद्यालय ये बंगाल में है आपका और इसकी स्थापना की गई थी रामपाल के द्वारा। बल्लभी ये गुजरात में है और इसकी स्थापना की गई थी भट्टारक ने किया था इसको स्थापित गुजरात में बल्लभी। इनका जो मुख्य स्तूप है वो है सांची और भरहुत का स्तूप, कहाँ पे? मध्य प्रदेश में। ग्यारहवीं और बारहवीं शताब्दी इसके, इसका जो पतन काल था वो था, यानी वज्रयान जब आता है उसके बाद से बौद्ध धर्म का पतन स्टार्ट हो जाता है और पाल वंश के बाद इसका कोई संरक्षक भी नहीं बचा। फिर ग्यारहवीं शताब्दी में आता है आपका बख्तियार खिलजी, उसने बौद्ध मठों का विध्वंस करना स्टार्ट कर दिया था। ठीक है, तो ये हो गया हमारा बौद्ध धर्म।